Tommorow's stock market now today, कल का स्टॉक मार्केट आज ही जान लीजिए दोस्त। Intraday Tech Mumbai पे पहली बार आए हैं तो आप ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों। आज निफ्टी फिफ्टी, निफ्टी फिफ्टी आज निफ्टी फिफ्टी अठारह हज़ार तीन सौ उनचास रुपया के आसपास जाकर हाईएस्ट डे हाई पे आज टच किया दोस्तों। और intraday tech Mumbai MBA PK Singh की जो टारगेट था वो हंड्रेड में ninety eight percent complete success हुआ। और ये फिर IT sector इसलिए ये धाराशाही हुआ आज। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी जो आज तक कोई बात नहीं दोस्तों, आज हम दिसंबर से लेकर अभी तक में सिर्फ बाईस दिन में हमने जो IT sector से कमाया था, थोड़ा बहुत अगर मार्केट में गिरावट हुई तो उससे कोई परेशानी नहीं, लेकिन उन उन लोगों को कुछ भी नहीं हुआ जो हम बार बार बोलते थे कि ये समझ लीजिए कि संजीवनी बूटी होता है, उसका नाम है स्टॉप लॉस। जिसने भी स्टॉप लॉस डेली लगाकर सुबह सुबह, मैं रोज़ बोलता था, क्यों बोलता था, कुछ कोई भी चीज़ बोलने के पीछे कुछ कारण होता है दोस्तों। मैं रोज़ डेली बोलता था कि stop loss is a very important for any type of trader. किसी तरह का कोई भी ट्रेडर हो उसके लिए बहुत मायने रखता है। उसका सुबह सुबह का काम है दोस्तों, सबसे पहले खरीद बिक्री से पहले स्टॉप लॉस लगाना, चाहे वो कोई भी ट्रेडिंग करता हो। तो ये जिसने भी लगाया IT sector में खरीद के रखा होगा तो वो उसका नुकसान बच गया। इसलिए कि IT sector या कोई भी सेक्टर अभी दो चार दिन तो और नीचे जाने वाला है, क्योंकि हमने इसलिए IT sector नीचे जाने वाला दोस्तों। IT sector की अमेरिकी जो बाज़ार है, जो यूरोपीय बाज़ार है और यूरोपीय यूरोप के जो मार्केट है उसमें एक नैस्डैक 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 बार बार बोलते हैं, बहुत मज़ा आता है इसको हम बोलने, जब भी देखेंगे ना हमको बोले एक्साइटेड होता है नैस्डैक, क्योंकि ये नैस्डैक जो है ना, ये समझ लीजिए कि ये इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, ये IT information information technology, ये स्पेशल एक टेक्नोलॉजी इसलिए कि एप्पल जैसे जो स्टॉक है, शेयर है, ये नैस्डैक में ही लिस्टेड है और ये एप्पल के जो रिलेटिव जितने भी टेक्नोलॉजी से इलेक्ट्रॉनिक्स और इलेक्ट्रिकल्स और की any type of technical information से रिलेटिव जितने भी कंपनी है इसमें नैस्डैक, तो नैस्डैक का जो इंडेक्स था हमारा IT sector उसी से रिलेटिव है। और और नैस्डैक में बिकाऊ बिक और ये बिकवाली बहुत तेज़ी से हुआ, दो दो सौ दस डॉलर माइनस में बिकवाली हुआ, जिसके चलते IT sector आज नीचे गया। अभी और नीचे जाएगा तो स्टॉप लॉस जिसने भी लगा दिया होगा वो बच गया, और बच गया तो समझिए कि अगर नहीं भी बचा तो कल अगर स्टॉप लॉस लगे, सबसे सुबह सुबह पहला काम कि किसी भी तरह का कोई भी स्टॉक हो। अब चलिए कल तो दोस्त ना दोस्त देखना है दोस्तों, वो तो होता रहेगा, निफ्टी कितना का सपोर्ट किया, निफ्टी कितना बेस बनाया, कितना रेजिस्टेंस बनाया, ये तो हम कल सुबह सात बजे देंगे। इसलिए कि डाउ जोन्स और ये एस एन फाइव हंड्रेड और ये नैस्डैक और शेल्फ टू थाउजेंड सबको लेकर सात बजे हम आपको डेली सात बजे मैं आपको डालता हूँ वीडियो, वो सात बजे मिलेगा। लेकिन कल का जो स्टॉक किसमें हम प्रॉफिट कमाएंगे, कल का स्टॉक मार्केट आज ही जान लेना है कि कल तो बड़े बड़े धुरंधर ही इसकी एनालिसिस कर सकते हैं कि कल किसमें कमाई होगी, तो आज ही जान लीजिए किसमें कमाई होगी दोस्तों। चलिए हम बात करते हैं। सबसे पहले तो स्टॉप लॉस लगाना है, पहला पहला काम करना है, स्टॉप लॉस लगा लीजिए, लगा लीजिए। और अब देखिए कमाई किसमें होगी दोस्तों। P S U, P S U के जितने भी स्टॉक हैं, चाहे वो पावर सेक्टर के हों, पावर सेक्टर के हों, सोलर सेक्टर के हों, सोलर सेक्टर के हो, या रिन्यूएबल एनर्जी हो, रिन्यू रिन्यूएबल एनर्जी एनर्जी सेक्टर के हों, या ग्रीन एनर्जी सेक्टर के हों, या ओएनजीसी सेक्टर के हों, या मेटल सेक्टर के हों, या आयरन, वही मेटल से मेटल सेक्टर हो गया, और या IT sector के हो, या पीएसयू बैंक बैंक हो। इन पीएसयू करने का मतलब पीएसयू के जो स्टॉक हैं उसमें से कौन सा स्टॉक कल इंटरडे के लिए या short term, medium short term के लिए लेकर रखेंगे, या पुट कॉल ऑप्शन फ्यूचर में क्या करेंगे। चलिए दोस्तों हम बता दें कि पीएसयू का कौन सा स्टॉक है जो आपको कल माला माल करने वाला। दोस्तों सबसे पहले हम बता दें आपको कि आज जो है कौन कौन सा sector, health sector, health sector, health sector और telecommunication, telecommunication, telecommunications, health sector, telecommunication, ये हमारा और real estate, realty, Nifty realty तो हमको दोस्तों एक हज़ार करना है और ये जो है आपको आना ही चाहिए। तो आपको बता दें कि किस में क्या है। ये टेलीकम्युनिकेशन सेक्टर में Starlight technology, Starlight technology का टाइम एक टेक्नोलॉजी लिमिटेड, ये स्टारलाइट टेक्नोलॉजी लिमिटेड जो है आपको कल छोड़ना नहीं चाहिए। जिसने आज दो सौ अड़सठ रुपये में ख़रीद कर रख दिया दोस्तों, कल तीन सौ के पार जाने वाला है। और ये फाइव जी सेक्टर का, टेलीकम्युनिकेशन सेक्टर का ये स्टॉक है और इसको छोड़ना नहीं। जिसने छोड़ दिया होगा, जो लेकर रख दिया, हम बार बार बोलते थे कि इसको लेके रखना है, लेकर रखना है, लेकर रखना है। दूसरा, दूसरी तरफ आपको M T N L, M T N L, Mumbai telephone Nagar limited, Maharashtra टे, टेलीकम्युनिकेशन नगर लिमिटेड, जो भी एम टी एन एल के जो, जो भी है वो, ये आपको देखना है दोस्तों। और दूसरी तरफ इंडस टावर, इंडस टावर ये ज़बरदस्त स्टॉक है और ये आपको ज़रूर कल देखना है। अब आइए बता देते हैं आपको एनबीसीसी, एनबीसीसी जी दोस्तों, एनबीसीसी और हुडको, ये आपको मैं बता दूं एसजेवीएन और आईओसी, एनटीपीसी और एनएचपीसी, इरकॉन, इरकॉन इंटरनेशनल, Ircon International, NHPC, NBCC, हुडको, एसजेवीएन और इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन और National Thermal Power Corporation of India. जी दोस्तों, ये जो है पीएसयू के ये स्टॉक आपको और SBI bank, State Bank of India और Punjab National Bank, PNB, PNB, Bank of Baroda and Bank of India और इंडियन ओवरसीज बैंक। जी दोस्तों, ये आपको कल माला माल कर सकता है और यही आपको देखना होगा। बाकी तो निफ्टी और फिफ्टी अभी दो चार दिन समझिए कि लाल निशान में ही रहेंगे, क्योंकि डाउ जोन्स लाल हो गया, नैस्डैक लाल हो गया और हमारे जितने भी है आईटी सेक्टर लाल हो गया, निफ्टी बैंक जो ग्रीन में था वो भी लाल हो गया। और उसके बाद हम आपको बता दें कि क्या क्या सेंसेक्स लाल हो गया, निफ्टी फिफ्टी लाल हो गया, बैंक हो गया लाल, निफ्टी मिड कैप हंड्रेड लाल हो गया और निफ्टी मिड कैप हंड्रेड लाल हो गया। और क्या क्या लाल हुआ वो भी हम आपको समझिए कि 2080 जो शेयर में से शेयर लाल निशान में हो गए एक घंटे में सिर्फ, और 600 के आसपास लगभग ग्रीन में थे। तो 600 के जो ग्रीन में थे दोस्तों, कल ही वही को हम एनालिसिस करेंगे, सात बजे आपको बताते हैं फिर कि today's stock market of India, Bharat का भारतीय शेयर बाजार कल सात बजे आपको जरूर देखेंगे। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लीजिए और ये बेल आइकन घंटी दबा लीजिए दोस्तों।